कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया? कैलकुलेटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसका उपयोग कठिन कैलकुलेशन के लिए उपयोग किया जाता है, जैसे कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। कैलकुलेटर से आप बड़े बड़े कैलकुलेशन को कुछ ही सेकंड में जोड़ घटाया भाग कर सकते हैं। कैलकुलेटर वर्ड एक लैटिन भाषा के एक वर्ड कैलकुलेर से लिया गया है। कैलकुलेटर का हिंदी अर्थ परिकलक होता है। आज के समय में आपको कैलकुलेटर मोबाइल, कंप्यूटर सभी में मिल जाएगा। आप भी कैलकुलेटर का उपयोग ज़रूर करते होंगे, पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया? वैसे तो कैलकुलेटर बहुत पहले ही बनाया जा चुका था, लेकिन पहले कैलकुलेटर यांत्रिक कैलकुलेटर था। बाद में धीरे धीरे समय के साथ बदलाव किया गया और यह विद्युत कैलकुलेटर के रूप में बनकर तैयार हुआ। आज के समय में बहुत ही अच्छे कैलकुलेटर मार्केट में मिल हैं। आइए जानते हैं कि कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया। आपको बता दें, यांत्रिक कैलकुलेटर का आविष्कार विल्हेम शिकार्ड ने सन एक हज़ार छह सौ बयालीस में किया था और इसे ब्लेज पास्कल का नाम दिया गया था। इसके बाद कैलकुलेटर में कई बदलाव किए गए। उन्नीस सदी के औद्योगिक क्रांति के बाद में बहुत सारे बदलाव हुए और अमेरिका के जेम्स एल डाल्टन में डाल्टन एडिंग मशीन का आविष्कार किया और उन्होंने उन्नीस सौ अड़तालीस में कुर्ता कैलकुलेटर बनाया। यह कैलकुलेटर दाम में बहुत महंगा था, लेकिन इससे बड़ी बड़ी संख्याओं का गणना आसानी से की जा सकती थी। इसके बाद उन्नीस सौ साठ में इलेक्ट्रॉनिक कैलकुलेटर बनने शुरू हुए और इसका आकार इतना छोटा कर दिया गया कि कोई भी इंसान इसको आसानी से जेब में रख सकता था। इसके बाद में उन्नीस सौ सत्तर में एक जापानी कंपनी ने और इंटेल ने मिलकर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बनाया जिसकी मदद से कोई भी कैलकुलेशन आसानी से की जा सकती है और यह कहीं पर भी लाने ले जाने में बहुत ही छोटा है और आज हम इसी कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं।
कैलकुलेटर के प्रकार। आपको बता दें, कैलकुलेटर कई प्रकार के होते हैं और इनका काम भी अलग अलग होता है। चलिए जानते हैं कैलकुलेटर कितने प्रकार के होते हैं। Basic calculator, scientific calculator, graphic calculator, financial calculator. एक बेसिक कैलकुलेटर। बेसिक कैलकुलेटर को साधारण कैलकुलेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे addition, subtraction, multiplication, divide, percentage, square root. इस प्रकार के कैलकुलेटर को खास करके बच्चे स्कूल और कॉलेज में इस्तेमाल करते हैं। दो साइंटिफिक कैलकुलेटर। साइंटिफिक कैलकुलेटर में आप एक बेसिक कैलकुलेटर से कई गुना ज़्यादा एडवांस्ड काम कर सकते हैं। इसमें आप एडवांस्ड लेवल की मैथ को कर सकते हैं और इसे खास करके कॉलेज के स्टूडेंट्स इस्तेमाल करते हैं। चलिए जानते इसी कैलकुलेटर से आप क्या क्या कर सकते हैं। Scientific notation, floating point, logarithm, trigonometry, exponential, hexadecimal, complex numbers, fractions calculations, statistics and probability calculation, equation solving, matrix calculations, calculus, conversion of units, physical constants. तीन ग्राफिक कैलकुलेटर। ग्राफिक कैलकुलेटर का इस्तेमाल आर्किटेक्चर क्षेत्र के लिए डिजाइन किया गया है। इसमें आपको एडवांस लेवल का गणितज्ञ मिलेगा, जैसे ग्राफ मापना, bar chart, fractions, polar pie chart, logarithm, rectangular roots and power, statistics जैसे अन्य फंक्शंस इस कैलकुलेटर में मिल जाएंगे। चार फाइनेंशियल कैलकुलेटर। फाइनेंशियल कैलकुलेटर का इस्तेमाल आप बैंक में देख सकते हैं और सी ए पढ़ाई करने वाले लोगों के पास आप देख सकते हो। चलिए जानते हैं आप फाइनेंशियल कैलकुलेटर में आप क्या क्या कर सकते हो। Cash flow, Simple compound interest calculation, conversations, multi reply. तो अब आप जान गए होंगे कि कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया। कैलकुलेटर का आविष्कार विल्हेम शिकार्ड ने सन एक हज़ार छह सौ बयालीस में किया था और इसे ब्लेज पास्कल का नाम दिया गया था।